नवस्कार आप देख रहे हैं नियूस नेशन का डिजिटल प्लाट्फार्म मैं आपके साथ अंकिरा एंडिटेन्मेंट्वेन राखे सावन किसी ना किसी वज़स से अक्सर चर्चा में बन रहती है वहीं देनों राखे सावन आदिल के साथ अपनी शादी को लेकर सुर्कियों में बनी हुई है हाली में राखी ने आदिल के साथ हुए अपने निकाह के तस्वीरों और वीडियो को सोचल मेडिया पर साचा किया था जिसके बाद से ही दोनों चर्चा में आ गए पहले जहां आदिल ने शादी से साफ इंकार किया था तो अब उन्होंने निकाह कुबूल कर लिया है हलाकि अभी भी उनका परिवार शादी के खिलाफ है दरसल राखी सावंत नहीं अचाना की आदिल खान दुरानी के साथ अपनी शादी का खुला सक्या था जिसे जाने के बाद हर कोई हैरान रह गया था इसके बाद से राखी खुल कर अपनी शादी को लेकर बात कह रही थी तो आदिल ने इससे इंकार कर दिया हलाकि इसके बाद उन्होंने कुछ भी बोलने के लिए थोड़ा समय मागा वहीं अब हाली में दिये गया एक इंटब्य में आदिल ने राखी से अपनी शादी की बात को मना लिया है उनका कहना है कि वो अपने परिवार को मनाने की कोशिश में लगे हुए है आदिल ने कहा कि अभी परिवार अच्छी तरह से जानता है कि मैं और राखी साथ है लेकिन उन्हें मनाने का प्रोसेस चल रहा है वो अभी तक राखी के लिए माने नहीं है इस पूरी प्रक्रिया में अभी कुछ समय लगेगा पहले मैं इस बात से इनकार कर रहा था लेकिन देखा कि राखी जहां होती है वहां कॉंट्रोवर्सी होती है तो फिर मैंने भी यही सोचा कि अब मीडिया में इतनी बाते होने के बाद शादे की बात को कुबोल करना ठीक है आदिल ने कहा कि मैं और राखी शादे शुदा है और वो दोनों साथ में खुश है परिवार को इस बारे में जानकारी है लेकिन वो अभी इसके लिए राजी नहीं हुए है और उन्हें मनाने का प्रोसेस चल रहा है वही जब आदिल से ये बातचीत हो रही थी तब राखी उनके साथ थी इसे पहले राखी सामद में आदिल संग जब निकाह की बात मेडिया में कही थी तो वो काफी रो रही थी अक्टरूस का कहना था कि आदिल उन्हें धोखा दे रहे हैं उनके फोन में उन्हें कई चीजे मिली हैं जिसे पता चलता है कि आदिल का मराथी बिग बॉस कंटेस्टिन के साथ अफिर चल रहा था वो आदिल के साथ एक ऐसे स्थिती में फसी थी जहां से निकल पाना मुश्किल हो रहा था लाइफ में कई चीशे हो रही थी इधर मां को ब्रेंट यूमर की समस्या हुई और दूसरी और आदिल के साथ लाइफ में चीजेगे चल रही थी बतादे कि राके सावंत और आदिल खान दुरानी ने 7 महीने पहले रीटि रिवाज से निकाह किया था इतना ही नहीं राकी ने अपना नाम भी बदल कर फातिमा रख लिया था हलाकि जब यह खबर मीडिया के सामने आई तो आदिल ने साफ इंकार कर दिया ऐसे में राकी का रो रोकल बुरा हाल था एग और आक्टरस की मा का कैंसर का हिलाज चल रहा तो आदिल के ऐसे करने की वज़े से वो कुछ समझ नहीं पा रहे थी हलाकि राकी से निकाह की बात को आदिल ने कुबूल कर लिया है इस वीजियो पर आपकी क्या रहा है कॉमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं साथे साथ देश दुनिया के तमाम और छोटी और बड़े खबरों की जानकारी के लिए बने रहें न्यूज नेशन के साथ